जिसने देश की आज़ादी में दिया अहम योगदान। जब देश में बेटियों को घर से निकलने तक की आज़ादी नहीं थी, ऐसे में उसने किया डबल एम ए। महिलाओं के सम्मान के लिए बिहार की इस बेटी ने लड़ी कई लड़ाइयाँ। बिहार की यह बेटी जो बनी पहली महिला राज्यपाल। बिहारी बेजोड़ के आज के सेगमेंट में हम बात करेंगे बिहार के एक ऐसी बेटी के बारे में जिसके बारे में अगर आप बिहार में बात करेंगे तो उनका नाम लोग बड़े ही गर्व के साथ लेते हैं। उनका भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के साथ ही देश के कई अन्य आंदोलनों में जिक्र होता है। साथ ही सामाजिक कुरीतियों को दूर करने के लिए भी इन्होंने कई काम किए हैं। इनका पूरा परिवार देश की स्वतंत्रता आंदोलन में एक्टिव रहा था। इसे हम यूं कहें कि जब देश को युवाओं की ज़रूरत थी तो इसमें इन्होंने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। बाद के समय में जब वो राजनीति में सक्रिय हुए तो विधायक, सांसद के साथ राज्यपाल तक का सफ़र पूरा किया। आज हम बात करने जा रहे हैं एक स्वतंत्रता सेनानी के बारे में, एक राजनेता के बारे में, एक ऐसे सामाजिक चिंतक के बारे में जिसे एक बार अपने समाज में फैली कुरीतियों पर नज़र होती थी, उसे दूर करने का प्रयास हमेशा से होता रहा। आज हम बात करने जा रहे हैं राम दुलारी सिन्हा के बारे में। राम दुलारी सिन्हा का जन्म आठ दिसंबर उन्नीस सौ बाईस को बिहार के गोपालगंज जिले के Manikpur गांव में हुआ था। इनकी शिक्षा दीक्षा बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में पूरी की। उसके बाद उन्होंने पटना विश्वविद्यालय से हिंदी में और इतिहास विषय में स्नातकोत्तर किया। सिन्हा मास्टर डिग्री हासिल करने वाली बिहार की पहली महिला है। राम दुलारी सिन्हा की शादी फरवरी उन्नीस सौ अड़तीस में ठाकुर युगल किशोर के यहाँ हुआ था। किशोर सिन्हा को बिहार में सहकारी आंदोलन के जनक के रूप में जाना जाता है। राम दुलारी देवी को एक राष्ट्रवादी नेता के रूप में भी देखा जाता है। वह एक स्वतंत्रता सेनानी के लिए भी जानी जाती है। सामाजिक जागरूकता और लोगों की मदद करते करते वह राजनीति में आ गई। साल उन्नीस सौ बावन में वह पहली बार बिहार विधानसभा पहुंची थी और इस तरह से बिहार विधानसभा की पहली महिला सदस्य भी बनी। इसके बाद उन्नीस सौ बासठ में वह पटना लोकसभा सीट से पहली बार संसद भवन पहुंची। इसके बाद उन्नीस सौ उनहत्तर में वह फिर से बिहार विधानसभा पहुंची और इस बार उनका सीट था गोपालगंज। वो यहां से जीतकर बिहार विधानसभा पहुंची और वो भी दूसरी बार। इसके बाद आया साल उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर का समय, जिसमें वह बिहार सरकार के राज्य कैबिनेट के सदस्य के रूप में रही। इस दौरान उन्होंने श्रम और रोजगार, पर्यटन, गन्ना, समाज कल्याण और संसदीय मामलों की प्रभारी बनाई गई थी। बिहार विधानसभा के बाद अब समय आ गया था जब उन्हें फिर से लोकसभा में जाने का मौका मिला। उन्नीस सौ अस्सी में राम दुलारी देवी बिहार के शिवहर की लोकसभा सीट से चुनाव जीतकर दूसरी बार दिल्ली पहुंची। इस बार उन्हें यहां कैबिनेट में जगह मिली और उन्हें मिला सूचना और प्रसारण मंत्रालय। इसके साथ ही साथ उन्होंने श्रम और पुनर्वास, उद्योग, इस्पात और खान वाणिज्य के साथ गृह मामलों की भी देखभाल करती रही। इसके बाद साल उन्नीस सौ चौरासी के लोकसभा चुनाव में एक बार फिर से वो जीतने में कामयाब हुई और इस बार उन्हें केंद्रीय गृह मंत्री का पद मिला। इसके बाद उन्नीस सौ अट्ठासी में उन्हें केरल का राज्यपाल बनाया गया।
इसी के साथ बिहार की पहली महिला बनी जो किसी राज्य में राज्यपाल बनी। राम दुलारी सिन्हा के राजनीतिक एवं सामाजिक जीवन को देखेंगे तो आपको हर जगह एक महिला दिखेगी जो काम कर रही है अपने लोगों के लिए, समाज के लिए, जिसमें कि प्रदेश का मान बढ़े। राम दुलारी सिन्हा छात्र राजनीति में जब थी तो उन्होंने छात्रों की मांगों को लेकर पुरजोर आंदोलन किया था। जब वह एक सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में समाज में अपना योगदान दे रही थी तो उन्होंने महिला मुक्ति, पर्दा विरोध, दहेज विरोध और अस्पृश्यता उन्मूलन अभियानों का हिस्सा रही। उन्होंने महिलाओं और बच्चों की शिक्षा को लेकर बढ़ चढ़ कर काम किया। राम दुलारी सिन्हा ने समाज के लिए, देश के लिए खूब लड़ाइयाँ लड़ी, लेकिन बीमारियों से वो नहीं जीत पाई और आखिर में वह रक्त कैंसर से नहीं बच पाई और इकतीस अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को वो इस धरती से चली गई। राम दुलारी देवी आज भी बिहारियों के दिलों में बसी हुई है। वह आज भी समाज में महिलाओं के लिए किए गए कार्यों के लिए जानी जाती है। वह छात्रों और बच्चों के लिए की गई लड़ाइयों के लिए हमेशा याद की जाती रहेंगी। राम दुलारी सिन्हा को आज किस राजनेता के रूप में आप देखते हैं, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।